नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो, हाल ही में यूनियन कैबिनेट से Harsimrat Kaur Badal जी ने अपना इस्तीफा दिया है, राइट। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इन्होंने अपना इस्तीफा क्यों दिया है और साथ ही में इसके साथ जुड़े हुए जो फार्मर प्रोटेस्ट चल रहे हैं पंजाब, हरियाणा में मेनली और कुछ और राज्यों में भी, उनके बारे में भी चर्चा की जाएगी। चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल से जिसका नाम है अनिरुद्ध सर। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। StudyIQ की ऐप जिसको कि आप गूगल के प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, इस पर्टिकुलर ऐप के ऊपर हमने एक खास और बहुत ही महत्वपूर्ण कोर्स लॉन्च किया है, that is the U P S C past year prelims के डिस्कशन का कोर्स। इसमें हमने पिछले दस साल के पेपर्स को सब्जेक्ट वाइज कवर किया है। सो, यदि आप आने वाले प्रीलिम्स में अपीयर कर रहे हैं जो कि अक्टूबर चार को होने वाला है, सो ये कोर्स आपके लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक साबित हो सकता है। इसको आप मात्र बारह से तेरह दिन में समाप्त कर सकते हैं। तो जल्दी से ऐप पे जाइए, कोर्स को देखिए एंड इसको बाय कीजिए। ऑल राइट, सो यहाँ पर Harsimrat Kaur Badal जी बेसिकली एक यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर थी और इनके पास जो पोर्टफोलियो था वो था फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज का in the government of India. और ये बेसिकली मेंबर हैं शिरोमणि अकाली दल पार्टी की and she is also an M P from in the Lok Sabha from Bathinda, Bathinda जो कि पंजाब में है। यहाँ पर इन्होंने कल शाम को ट्विटर के माध्यम से बताया कि I have resigned from union cabinet in protest against the anti farmer ordinances and the legislation. Also उन्होंने साथ में कहा proud to stand with farmers as their daughter and their sister. So काफी clearly without mincing any words इन्होंने कहा है कि the reason she have resigned is because of the anti farmer ordinances, जो यहाँ पे अध्यादेश पास किए गए हैं जो कि फार्मर्स के खिलाफ हैं, मैं उसके चलते यहाँ पर प्रोटेस्ट के चलते अपना इस्तीफा पेश कर रही हूँ। एंड टुडे मॉर्निंग यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी ने इनका इस्तीफा एक्सेप्ट कर लिया है एंड ऑल्सो नरेंद्र सिंह तोमर जी को Harsimrat Kaur Badal जी का जो मिनिस्ट्री का पोर्टफोलियो था वो भी दे दिया गया है। खैर, यहाँ पर जो इनके इस्तीफे की कहानी है उसके पीछे वैसे तो बहुत सारी पॉलिटिक्स है, बट हमें वहां पे जाने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन हमें यह समझना होगा कि जब ये इस्तीफा देने वाले थे उसके जस्ट पहले यहाँ पर शिरोमणि अकाली दल के जो प्रेसिडेंट हैं सुखबीर सिंह बादल, जो कि Harsimrat Kaur Badal जी के हस्बैंड भी हैं, इन्होंने भी इन बिल्स को lok sabha में काफी अपोज किया था और इन्होंने क्लियरली कहा था कि ये वाले जो बिल्स हैं they will destroy the agriculture sector in Punjab. And इन्होंने पहले ही घोषणा कर दी थी कि इस प्रोटेस्ट के चलते जो हमारी यूनियन मिनिस्टर हैं जो कि शिरोमणि अकाली दल को बिलोंग करती हैं वो भी यहाँ पे अपना इस्तीफा दे देंगी।
और यहाँ पर जो हरसिमरत बादल जी का रेजिग्नेशन लेटर था प्राइम मिनिस्टर मोदी को, जो कि चार पेज लंबा लेटर है, उसमें उन्होंने लिखा है कि despite her persistent pleas and repeated efforts from the party, central government ने फार्मर्स को ऑन बोर्ड नहीं लिया था, जिसकी वजह से वो यहाँ पे अपना इस्तीफा दे रही हैं। And finally she also said कि every member of her party is a farmer, जिसके चलते S A D is merely continuing its age old tradition of being a champion of the farmers interest. Very interesting line said by यहाँ पे Harsimrat Kaur Badal, every Akali is a farmer and every farmer is an Akali. खैर, हम यहाँ पर जो आपके साथ मेन चर्चा करने वाले हैं वो ये है कि असल में जो इस्तीफा दिया गया था उसके पीछे जो ऑर्डिनेंसेस की बात हो रही है, जो अध्यादेशों की बात हो रही है, वो क्या है। यहाँ पर कुल मिला के तीन ऑर्डिनेंसेस हैं जिनकी बातचीत हो रही है। आप तीनों ऑर्डिनेंसेस को यहाँ पे देख सकते हैं। The farmers produce trade and commerce ordinance twenty twenty, the farmers agreement on price assurance and farm service ordinance twenty twenty, essential commodities ordinance twenty twenty. ठीक है, और आपको ये भी मैं बता दूं यहाँ पर कि तीनों के तीनों अध्यादेश जो हैं वो अब एक कानून बन चुके हैं। हाल ही में जब पार्लियामेंट का मानसून सेशन बैठा तो उन्होंने वॉइस वोट के थ्रू इन तीनों अध्यादेशों को एक कानून में तब्दील कर दिया है। They have now been replaced by bills, जो कि आगे जाके एक्ट्स भी बन जाएंगे। क्लियर है? यहाँ पर अगर हम देखें कि ओवरऑल जो ग्रीवांसेस फार्मर्स यहाँ पे रेज आउट कर रहे हैं, ये कुछ जनरल ग्रीवांसेस हैं। फार्मर्स का ये मानना है कि इन तीनों बिल्स के पास होने के बाद उनको एम एस पी रेजीम जो है उससे बाहर निकाल दिया जाएगा। अभी तक भारत में आपको मालूम होगा मिनिमम सपोर्ट प्राइस की जो रेजीम चलती आ रही है almost since nineteen sixties, farmers ये मानते हैं कि अगर ये बिल्स पास हो जाते हैं तो एम एस पी रेजीम के जो वो हकदार थे वो उनको अब मिलना बंद हो जाएगा। साथ ही में यहाँ पर एक और स्टेक होल्डर होता है जिसका नाम होता है कमीशन एजेंट, और कमीशन एजेंट या फिर जिसको आप बोल सकते हैं आड़तिया बोलते हैं, वो भी ये मानते हैं कि अगर ये बिल पास हो जाते हैं तो यहाँ पर they will also lose their commission. In fact अगर आप देखें पंजाब एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी की एक स्टडी कहती है कि पंजाब पंजाब में there are over twelve lakh farming families and twenty eight thousand registered commission agents, अट्ठाईस हज़ार से भी ज़्यादा यहाँ पे आड़तिया रजिस्टर्ड हैं और बारह लाख से भी ज़्यादा यहाँ पे फार्मिंग फैमिलीज हैं। These bills will affect all these people in the state. इसके अलावा जो एम एस पी वाला मेन इनका ग्रीवांस है उसके अकॉर्डिंग ये कहते हैं कि आज की डेट में जो पंजाब की इकोनॉमी है वो मोटी मोटी चलती है on the funds infused by central government such as the Food Corporation of India. और अगर यहाँ पे हमें एम एस पी मिलना बंद हो गया तो ना केवल हमारे लाइवलीहुड्स पे फर्क पड़ेगा बल्कि स्टेट की इकोनॉमी के ऊपर भी फर्क पड़ेगा। फाइनली वो बोलते हैं protesters fear F C I will no longer be able to procure from the state mandis which will rob the idle man या फिर आड़तिया of his two point five percent commission. At the same time state will also lose the six percent commission it used to charge on the procurement agency. So आप देख सकते हैं तीन तरह के यहाँ पर स्टेक होल्डर्स हैं। सबसे पहला है फार्मर, दूसरा है आड़तिया एंड तीसरा है स्टेट। तीनों को यहाँ पे नुकसान होगा। ये फार्मर्स का यहाँ पर मेन यहाँ पे एजेंडा है, जिसके चलते ग्रीवांस जिसके चलते ये प्रोटेस्ट यहाँ पे किया जा रहा है। खैर, ये तो हुए कुछ जनरल ग्रीवांसेस। अगर हम बात करें जो मैंने आपके साथ तीन ऑर्डिनेंसेस की बात की है, उसमें फार्मर्स सबसे ज़्यादा नाराज किस पर्टिकुलर ऑर्डिनेंस को लेके हैं? सो, सबसे ज़्यादा कंसर्न है पहले वाले ऑर्डिनेंस को लेके, जिसका नाम है the farmers produce trade and commerce ordinance twenty twenty. इसमें भी कुछ पर्टिकुलर टर्म्स को लेके जो कि अभी रिसेंटली ऐड की गई हैं, उनके बारे में हम बात करेंगे। तीन इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, that is trade area, trader and market fee, जिसको यहाँ पर ऐड किया गया है। इसको आपको समझना होगा, ये थोड़ी सी टेक्निकल है। ऑल राइट, सो अभी तक क्या होता है कि अभी तक आपको मालूम होगा कि मैक्सिमम स्टेट्स में ए पी एम सीज के तहत मंडीज एस्टैब्लिश की जाती हैं, और ये जो ए पी एम सी एक्ट्स होते हैं ये अक्सर कौन लेकर आता है? ये लेकर आता है स्टेट गवर्नमेंट। ठीक है, स्टेट गवर्नमेंट, क्योंकि एग्रीकल्चर एक स्टेट सब्जेक्ट है, सो यहाँ पर एग्रीकल्चरल मार्केटिंग को भी जो वो सब्जेक्ट आता है वो स्टेट गवर्नमेंट के अंडर ही आता है। सो स्टेट गवर्नमेंट्स इस पर्टिकुलर पावर का इस्तेमाल करते हुए स्टेट में ए पी एम सी मंडीज को एस्टैब्लिश करती हैं। क्लियर है? सो अभी तक जो भी व्यापार होता है फार्मर्स के बीच में और ट्रेडर्स के बीच में, वो होता है ए पी एम सी मंडी में। सो, आज की डेट में अगर हम देखें ट्रेड एरिया क्या है, आज की डेट में ट्रेड एरिया है ए पी एम सी मंडी। अब जो नया ऑर्डिनेंस आया है farmers produce trade and commerce ordinance, इसने ट्रेड एरिया की जो डेफिनेशन दी है वो ये दी है: it is any area or location, place of production, collection and aggregation which includes farm gates, factory premises, warehouses, silos, cold storage or any other structure or place from where trade of farmers produce may be undertaken in the territory of India. अब देखिए यहाँ पे छह चीजों को ऐड किया गया है ट्रेड एरिया में, लेकिन ध्यान से देखने पर पता लगता है कि परिभाषा में असल में एक चीज मिसिंग है, that is the market committees formed under each state A P M C act. उस चीज को यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया गया है। सो, फार्मर्स का यहाँ पे मेन प्रोटेस्ट ही ये है। फार्मर्स का प्रोटेस्ट ये बोलता है कि ए पी एम सी मंडीज का जो सिस्टम था वो अभी तक बहुत ही बढ़िया सिस्टम था, जिसके चलते हर मंडी यहाँ पे कम से कम दो सौ से तीन सौ विलेजेस को केटर कर रही थी। लेकिन जो नया ऑर्डिनेंस है वो बेसिकली मंडीज को यहाँ पे एक्सक्लूड करता है, जिसके चलते आगे जाकर जो बड़े बड़े कॉर्पोरेट बायर्स हैं उनको ही यहाँ पर फायदा होगा। ऐसा वो क्यों बोल रहे हैं? देखिए, अभी तक क्या होता था, फार्मर अपना प्रोड्यूस लेके जाता था ए पी एम सी मंडी में। ए पी एम सी मंडी में कमीशन एजेंट उस प्रोड्यूस को खरीदता था, फिर वो आगे जाके उस प्रोड्यूस को बेचता था, राइट। लेकिन अगर मान लीजिए ए पी एम सी मंडी इस पूरे सिस्टम से बाहर कर दिया गया है, उस केस में क्या होगा कि जो कॉर्पोरेट्स हैं, जो बड़े बड़े कॉर्पोरेट्स हैं, वो अपने छोटी छोटी मंडियां एस्टैब्लिश करेंगे जगह जगह पे जाके, जिसके चलते शुरुआती दिनों में तो फार्मर्स को फायदा होगा, लेकिन आगे जाके फार्मर्स को नुकसान झेलना पड़ सकता है।
लेकिन गवर्नमेंट का यहाँ पे क्या बोलना है, गवर्नमेंट बोलती है कि अगर हम ऐसी मंडीज के बाहर आपको ट्रेड अलाउ कर रहे हैं तो इसके चलते आपको फ्रीडम ऑफ चॉइस मिल जाती है, जिसके चलते फार्मर जहां से चाहे वहां से ट्रेड कर सकता है, राइट। ये तो था पहला कंसर्न। दूसरे कंसर्न की बात करते हैं जिसमें ट्रेडर की परिभाषा में कुछ चेंज लाया गया है। ट्रेडर की परिभाषा में क्या चेंज लाया गया है? यहां पर section two N of the first ordinance ये डिफाइन करता है ट्रेडर को, a person who buys farmers produce by way of interstate trade और इंट्रा स्टेट ट्रेड और अ कॉम्बिनेशन thereof, ठीक है। इसमें इन्होंने कुछ नई चीजों को ऐड कर दिया है, ठीक है, on behalf of one or more persons for the purpose of wholesale trade, retail, end use, value addition, processing, manufacturing, export, consumption और फॉर सच अदर पर्पस। कहने का मतलब ये जो चीजें हैं, प्रोसेसिंग, मैन्युफैक्चरिंग, एक्सपोर्ट, कंजम्पशन, ये सब चीजें पहले एडेड नहीं थी। ट्रेडर वही है जो इंटरस्टेट ट्रेड या फिर इंट्रास्टेट ट्रेड करता है। ये सब चीजें पहले भी थी, आपके ए पी एम सी एक्ट्स में भी अलाउड थी, लेकिन अभी जो ये नया ऑर्डिनेंस है ये क्या अलाउ करता है, it includes processor, exporter, wholesaler, miller and retailer. So इसके चलते प्रदर्शनकर्ता क्या बोलते हैं, सो, यहां पर इन्होंने ये बोला है कि जो प्रेजेंट मंडी सिस्टम है, जो प्रोटेस्टर्स का मानना है जिसमें आड़तियास काम करते हैं, आड़तियास के ऊपर उनको भरोसा है। क्यों? क्योंकि आड़तियास को लाइसेंस मिलता है, कमीशन एजेंट्स को लाइसेंस मिलता है स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा। कहने का मतलब कि उनके पास कुछ क्रेडिबिलिटी होती है। हम अगर सरकार उन पर भरोसा करती है तो हम भी उन पर भरोसा कर पाते हैं, क्योंकि जो उनका लाइसेंस अप्रूवल प्रोसेस है उसके टाइम पर उनका फाइनेंशियल स्टेटस प्रॉपरली वेरीफाई किया जाता है, राइट। लेकिन यहाँ पर जो आपने नया सिस्टम शुरू कर दिया है इसके चलते केवल आड़तियाज ही नहीं, ये सब लोग भी यहाँ पे फंक्शन कर पाएंगे, and that too without getting a licence approved. So जिसके चलते यहाँ पे पॉसिबिलिटी है कि फार्मर्स को आगे जाकर जो है इन लोगों के साथ जूझना पड़ेगा जिनके पास अप्रूव्ड लाइसेंस अवेलेबल नहीं है और जिनकी फाइनेंशियल जो कैपेबिलिटी है वो वेरीफाइड नहीं है, जिसके चलते ये यहाँ पे सेकंड प्रोटेस्ट का रीज़न बनता है। और यहाँ पर ये वाला जो रीज़न है वो काफ़ी बड़ा असल में फार्मर्स के लिए नहीं है, ये ज़्यादा बड़ा रीज़न है आड़तियाज के लिए, because इसके चलते जो आड़तियाज हैं उनको भी एज एन ऑक्यूपेशन काफ़ी ज़्यादा नुकसान झेलना पड़ सकता है। इसके बाद बात आती है मार्केट फ़ी को लेके। अब यहाँ पर जब आप इस, इस पर्टिकुलर प्रोविजन को देखेंगे आपको लगेगा कि ऊपर ऊपर से लग रहा है कि मार्केट फ़ी का जो प्रोविजन है वो असल में सही है। मार्केट फ़ी जो नया वाला एक्ट है, जो नया वाला बिल है, ये इस पर्टिकुलर मार्केट फ़ी को हटा देता है। अभी तक क्या था, मार्केट फीस के अंडर तीन तरह के चार्जेस लगते थे। लगभग साढ़े आठ परसेंट की मार्केट फीस लगती थी, जिसमें market fees of three percent, Rural development charge of three percent और आड़तिया का कमीशन लगभग ढाई परसेंट का। सो ये वाला जो सारा का सारा इतना सारा मार्केट फीस लगता था, ये नए वाले ऑर्डिनेंस ने इस कंप्लीट मार्केट फीस को खत्म कर दिया है। सेक्शन सिक्स बोलता है no market fee or cess or levy by whatever name called under any state A P M C act or under any other state law shall be levied on any farmer or trader or electronic trading and transaction platform. So again आपको लगता होगा कि गवर्नमेंट यहाँ पे ये बोलती है कि this will reduce the cost of transaction and will benefit both the farmers and the traders. लेकिन यहाँ पर अगर आप देखें जो प्रदर्शन करता है वो क्या बोलते हैं, उन्होंने एक उदाहरण के थ्रू समझाया। मान लीजिए कहते हैं कि मंडी में कोई ट्रांजैक्शन हुई जिसमें कि एक क्विंटल वीट के ऊपर ट्रांजैक्शन होती है, जिसमें साढ़े आठ परसेंट का अगर आप मार्केट फीस को लगा लेते हैं, सो इसमें it comes to about rupees one sixty four. So her the sale of every quintal of wheat outside of the mandi you are basically incentivizing big corporates. Again यहां पर बात क्या आती है कि यहां पर आप देखिए लगभग तीन परसेंट का जो डेवलपमेंट चार्ज था ये किसको जा रहा था, स्टेट की इकोनॉमी को जा रहा था। So we have proved our point जो हमने स्टार्टिंग में बात की थी कि तीन तरह के स्टेक होल्डर्स हैं, फार्मर, उसके बाद आड़तिया, उसके बाद स्टेट। जो तीसरा वाला मार्केट फीस का प्रावधान है ये स्टेट को अफेक्ट करेगा, जो पहले वाला प्रावधान था ट्रेड एरिया वाला ये फार्मर को अफेक्ट करेगा, और जो ट्रेडर वाला प्रावधान था ये आपके आड़तिया को अफेक्ट करेगा। This is the big problem जो कि इस पर्टिकुलर ऑर्डिनेंस में यहाँ पे प्रदर्शनकर्ता पेश कर रहे हैं। इनफैक्ट अगर आप देखें इस पूरी चीज़ का कॉन्सिक्वेंस क्या हुआ है, क्योंकि ये तीनों के तीनों बिल्स बन चुके हैं, तो यहाँ पर पंजाब की एक फार्मर बॉडी ने अनाउंस किया है कि हम आने वाले समय में तीन दिन का रेल रोको एजिटेशन शुरू करने वाले हैं, जो कि सितंबर चौबीस को स्टार्ट किया जाएगा। कई सारे सवाल यहाँ पे जिनका जवाब देना बच जाता है। सबसे पहले तो कोविड नाइन्टीन की महामारी के समय में यहाँ पर फार्मर्स बॉडी को प्रोटेस्ट करना पड़ेगा, राइट? तो जिसके चलते काफ़ी ज़्यादा नुकसान उनको, लाइवलीहुड को तो नुकसान हो ही रहा है, लेकिन साथ ही में अगर आप देखें यहाँ पर उनके स्वास्थ्य को भी नुकसान हो सकता है। इसके अलावा कुछ और यहाँ पर सवाल हैं जिनका जवाब देना बच जाता है। क्या आपको नहीं लगता कि ऐसे बिल्स जो कि स्पेशली इतनी बड़ी सेक्शन ऑफ the economy को इम्पैक्ट करते हैं, क्या ऐसे बिल्स को पास करने का तरीका डिस्कशन और डेलिब्रेशन के थ्रू नहीं है पार्लियामेंट में, जबकि सरकार ने यहाँ पे ऑर्डिनेंस रूट को इस्तेमाल किया है? एट the same time एक और सवाल जो कि बच जाता है, क्या सरकार ने यहाँ पे स्वामीनाथन कमेटी के द्वारा दी गई रिकमेंडेशंस को इग्नोर किया है? इन सब सवालों के जवाब आप हमें बताइए कमेंट सेक्शन में। इसी के साथ आपसे विदा लेता हूँ। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.